सो हेलो मेरे भाई लोग welcome back to my YouTube channel RVS anime Hindi. मेरा भाई आज अपन लोग बात करने वाले हैं Future Yonko level कैरेक्टर्स की, जो कि मेरे हिसाब से अभी के टाइम पे शायद वो योंको जितने स्ट्रांग नहीं है। मतलब इस लिस्ट में जितने भी कैरेक्टर्स है ना, वो तुम लोग बोलोगे कि ये लोग योंको जितने स्ट्रांग नहीं है, बट फ्यूचर में हमें योंको जितने स्ट्रांग देखने को मिल सकते हैं या फिर उससे ज़्यादा भी स्ट्रांग हमें देखने को मिल सकते हैं। साथ ही तुम लोग ये चीज़ जान लो, यहाँ पर लूफी इस लिस्ट में नहीं होने वाला है, क्योंकि उसका फिक्स है वानो आर्क के बाद वो योंको बनेगा ही। और बात करूँ गॉड उसप और बग्गी डी क्लाउन फैन, प्लीज कमेंट में गालियां मत देना, क्योंकि यार उनके फीट्स इतने ज्यादा है ना, उनके लिए ये लिस्ट छोटा पड़ जाएगा। खैर नंबर टेन की बात करना चाहूंगा। नंबर टेन में हमारा आता है एडवर्ड वीविल। देखो कमेंट बॉक्स में गालियां मत दो। मैं तुमसे एक बात पूछता हूँ, अगर एस आज जिंदा होता, वो रॉजर का बेटा है, मैं तुमसे पूछता हूँ क्या लगता है वो फ्यूचर में योंको जितना स्ट्रांग हो पाता या नहीं हो पाता? ऑब्वियस सी बात है, सब बोलेंगे हाँ वो फ्यूचर में योंको जितना स्ट्रांग हो पाता, क्योंकि वो रॉजर का बेटा है। और एडवर्ड वीविल कौन है भाई? व्हाइट बियर्ड का बेटा है। अभी तक मुझे भी भरोसा नहीं है तुम्हारी तरह की वो पता नहीं बायोलॉजिकल बेटा है या नहीं है, किसी तरह से तो यार उसका बेटा है। और अगर वो सच में व्हाइट बियर्ड का बेटा है तो ऑब्वियस सी बात है वो फ्यूचर में जाके और ज्यादा स्ट्रांग होगा और शायद वो योंको जितना भी स्ट्रांग हो जाए। नंबर नाइन एनरू या कह लो एनएल। ये बंदा भाई टाइम स्किप से पहले एक बहुत खतरनाक विलन था भाई। स्काइपिया ने इसने जान डाल दिया था मेरे हिसाब से। इसने लूफी के क्रू को यार अकेले हरा दिया था। अगर ये न्यू वर्ल्ड में आ जाए ना, ये अब भी दम रखता है कि पूरे स्ट्रॉ हैट क्रू को वन शॉट कर दे सिवाय लूफी के, क्योंकि लूफी का जो डेविल फ्रूट है वो इसका वीकनेस है। खैर हमें एनएल न्यू वर्ल्ड में देखने को मिलने वाला है, तो जब ये न्यू वर्ल्ड में आएगा तो और ज्यादा मजा आएगा। Number eight Sanji. Sanji future king of the pirate का लेफ्ट हैंड मैन है। राइट हैंड मैन जोरो है, और जोरो फ्यूचर में वर्ल्ड का ग्रेटेस्ट स्वॉर्ड्समैन बनेगा, वो हॉकाई को सरपास करेगा, जो कि खुद यार सैंक्स को अपने लेवल का नहीं मानता स्वॉर्ड्समैनशिप के मामले में। प्लस वो खुद एक योंको जितना स्ट्रांग है। तो यार जोरो जब हॉकाई को हरा के वर्ल्ड का ग्रेटेस्ट स्वॉर्ड्समैन बनेगा तो सांजी उसका राइवल है, तो सांजी ऑब्वियसली बात है वो फ्यूचर में जाके एक योंको जितना स्ट्रांग जरूर होगा। नेक्स्ट कैरेक्टर सैबो। ये बंदा बहुत ज्यादा स्ट्रांग है, तो लोग भी मेरी बात से एग्री करोगे। प्लस ये जिस तरह से आर्मामेंट हाकी को यूज करके एक अलग टाइप का टेक्निक यूज करता है, जो कि शायद ड्रैगन ने इसे सिखाया है, ये मुझे अलग टाइप का तरीका लगता है। प्लस इसके पास एस का डेविल फ्रूट है, और हो सकता है कि फ्यूचर में ये एस के डेविल फ्रूट को अवेकनिंग भी करे, और मैं देखना चाहता हूँ फ्यूचर में कितना ज़्यादा स्ट्रांग होगा। फिलहाल के टाइम पे इसके पीछे लफड़े पड़े हुए हैं, मतलब व्हाट हैपन टू सैबो वाला थ्योरी तो याद ही होगा, हर बंदा कमेंट कर रहा है यार आखिर सैबो के साथ हुआ क्या, क्या सैबो पकड़ा गया, क्या सैबो मर गया, क्या सैबो जिंदा है, ये सब चीजें चल रही है। मेरे हिसाब से सैबो अभी तक मरा नहीं है, क्योंकि यार ओडा एक ही चीज को दोबारा से नहीं दोहराएगा। खैर नंबर फाइव की तरफ बढ़ते हैं। नंबर पांच काटाकुरी।
भाई ये कैरेक्टर पे शायद हर बंदा एग्री करेगा कि फ्यूचर में हमें ये कैरेक्टर योंको जितना स्ट्रांग दिख सकता है। इसने अपने ऑब्जर्वेशन हाकी को एक अलग लेवल पे मास्टर कर रखा है। भाई ये बंदा फ्यूचर देख सकता है। प्लस इसका जो डेविल फ्रूट है मोची मोची नोमी, भाई वो एक अलग लेवल पे ले जाता है। तो पैरामीसिया, बट इसे वो ल्यूगिया की तरह यूज करता है अपने हाकी के बदौलत। हाकी से वो फ्यूचर देखता है, उसके बाद वो प्रेडिक्ट कर लेता है कि कहां पर हमला होने वाला है और वहां पर वो छेद कर देता है। ये एक अलग लेवल पे यार यूज करता है। ऊपर से एक और चीज जान लो, बिग मॉम के बाद अगर कोई बिग मॉम पायरेट्स को लीड करने का दम रखता है तो वो कोई और नहीं, one and only Scarlett Katakuri ही है। नेक्स्ट कैरेक्टर जो मुझे लगता है कि फ्यूचर में योंको हो सकता है वो है अपना ट्रफाल्गर डी वाटर लॉ। इसके पास कॉन्कर हाकी है या नहीं इस पे मैं बाद में आऊंगा। इसका जो डेविल फ्रूट है ना भाई, उसका नाम है ओपे ओपे नोमी है, ऑपरेशन ऑपरेशन डेविल फ्रूट। जिसको नहीं मालूम, जिसको इसके डेविल फ्रूट के बारे में डिटेल में जानना है, मैंने इसके ऊपर वीडियो बना रखा है। लॉ का जो डेविल फ्रूट है ना यार, जब वो अवेकनिंग होता है ना भाई, ये बंदा इंटीरियल डैमेज दे सकता है, चाहे उसके सामने एक योंको ही क्यों ना हो। भाई ये कैरेक्टर का बस एक ही वीकनेस निकल के आता है जो मुझे भी लगता है, वही जो इताची की भी थी, स्टेमिना। बात करूं अगर मैं इसके कॉन्कर हाकी को लेकर के, अभी तक तो ये विदाउट कॉन्कर हाकी यूजर है, बट फ्यूचर में हमें ये कैरेक्टर कॉन्कर हाकी यूज करते हुए दिख सकता है। खैर नंबर थ्री आकाइनो या कह लो साकाजुकी। भाई ये बंदा जितना पायरेट्स को हेट करता ना, शायद ही इस दुनिया में कोई और कैरेक्टर होगा। ये One piece के वर्ल्ड का सबसे हेटेड कैरेक्टर है, क्योंकि यार इसने ऐसे ऐसे लोगों की जान ली है ना, अगर मैं उनका नाम ले लूँ ना तो यार वो स्पॉइलर हो जाएगा, प्लस वो One piece का सबसे बड़ा स्पॉइलर हो जाएगा। खैर अगर तुमने मेरा वो वाला वीडियो देखा है जिसमें मैंने टॉप टेन स्ट्रॉन्गेस्ट कैरेक्टर का लिस्ट बनाया था, तो वहां पर मैंने आकाइनो को उसके फीट के हिसाब से जगह दिया था, क्योंकि यार इसका पावर का अभी तक हमें नहीं पता कि ये दो साल बाद कितना ज्यादा स्ट्रांग हुआ है। ये अभी के टाइम पे फ्लीट एडमिरल है, इसने आओकीजी को हराया है, प्लस इसका डेविल फ्रूट अवेकनिंग का नतीजा हमने पंक हजार्ड में देख लिया, आधा आइलैंड यार लावा से घिर गया था। लेकिन अगर ये कैरेक्टर अभी के टाइम पे योंको लेवल नहीं है, बट फ्यूचर में ये लूफी का ओपोनेंट होने वाला है, इसमें कोई शक नहीं है। और अगर ये कैरेक्टर फ्यूचर में योंको जितना स्ट्रांग नहीं हुआ या फिर उससे ज्यादा स्ट्रांग नहीं हुआ तो यार मैं बहुत ज्यादा डिसअपॉइंटमेंट फील करूंगा। खैर नंबर टू की बात करते हैं। नंबर टू में है, हाँ मैं बात कर रहा हूँ यूस्टास किड की या कह लो कैप्टन किड की। भाई इस बंदे के पास कॉन्कर हाकी है, हाल ही में कंफर्म हुआ है। प्लस ये कैरेक्टर यार लूफी का एक तरह से कह लो राइवल है और लूफी का एक तरह से रेज वर्जन है। ऊपर से जब भी मैं किड और किलर को देखता हूँ ना तो मुझे लूफी और जोरो का याद आता है। खैर ये फिलहाल के टाइम पे बिग मॉम से फाइट कर रहा है, पता नहीं ये बिग मॉम को हरा पाएगा या नहीं, बट किड इसके बाद स्ट्रॉन्ग तो जरूर बनेगा। लूफी ने जहां इससे पहले अपना एडवांस कॉन्कर हाकी खोला, इस बंदे ने लूफी से पहले डेविल फ्रूट अवेकनिंग कर लिया। फ्यूचर में ये आगे जाके कितना स्ट्रांग होगा ये बात तो पता नहीं, बट मैं ये गारंटी से कह सकता हूँ कि ये बंदा फ्यूचर में एक योंको जितना स्ट्रांग जरूर होगा। मेरे भाई चलो अब नंबर वन की तरफ बढ़ते हैं। वीडियो भी काफी ज्यादा लंबा हो चुका है, मैं तुम लोग को और ज्यादा पकाना नहीं चाहता। नंबर वन पे one and only future king of the pirate का राइट हैंड मैन, वो बंदा जिसने हॉकाई से ट्रेनिंग लिया है। मैं बात करूं पायरेट हंटर रोरानोआ जोरो के बारे में। ये कैरेक्टर थ्री स्वॉर्ड स्टाइल का मास्टर है। ये बंदा फ्यूचर वर्ल्ड का ग्रेटेस्ट स्वॉर्ड्समैन है। ये फ्यूचर में जाके हॉकाई मीहॉक को हराएगा। जैसा कि मैंने सांजी के वक्त कहा था, इसमें कोई शक नहीं है कि ये फ्यूचर में जाके एक योंको जितना स्ट्रॉन्ग बनेगा। खैर तुम लोग का क्या कहना है इस लिस्ट के बारे में कमेंट बॉक्स में बताना मत भूलना। यही था आज का मेरा लिस्ट। ये पूरा का पूरा लिस्ट मेरे ओपिनियन पे बेस्ड था। तुम लोग चाहते हो अपना लिस्ट जो है कमेंट बॉक्स में बता सकते हो, तुम्हारे हिसाब से क्या होना चाहिए। खैर अगर तुमको वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक मारो, मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना मत भूलना, साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन भी ऑन कर देना, जिससे जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूंगा ना तुम्हें नोटिफिकेशन चल जाएगा। तो यार मिलेंगे कभी और नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。でも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。